अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to bike Mania PK. आज की हमारी जो वीडियो है वो है Honda CB 125F के ऊपर। Honda CB 125F का जो वाइट कलर है ये बहुत रेयर है और पाकिस्तान में काफ़ी कम देखने को मिलता है इसका वाइट कलर। इसका जो वाइट कलर था बेसिकली वो ज़्यादातर पुलिस वालों के पास होता था, तो इसी वजह से इसकी अवेलेबिलिटी बड़ी कम थी। लेकिन अब ये पब्लिक के लिए अवेलेबल है, तो पब्लिक इसको ईजिली परचेज़ कर सकती है। तो आज हम इसके वाइट कलर का एक कंप्लीट रिव्यू करेंगे। जो मैंने इसका लास्ट रिव्यू किया था, मुझे अभी भी याद है, मैंने चौदह अगस्त को इसका लास्ट रिव्यू किया था पिछले साल, और अब मैं आज इसका रिव्यू करने जा रहा हूँ। और आज के रिव्यू के अंदर हम देखेंगे कि इस motorcycle के अंदर आपको क्या क्या स्पेसिफिकेशंस मिल रही हैं, क्या क्या फीचर्स हैं इस motorcycle के, और उसके साथ साथ इसकी लेटेस्ट प्राइस क्या चल रही है। तो मेरे टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले इस motorcycle की आप चाबी देख लें। इस motorcycle की जो चाबी है वो आपके सामने है, बिल्कुल सिंपल सी इसकी चाबी आपको मिल जाती है। और उसके साथ साथ इसका आप स्विच देख लें तो इसके अंदर आपको जो लॉक सिस्टम है उसके स्विच के अंदर ही मिल जाएगा। अब इसके अगर मीटर की बात कर लें तो इसका जो मीटर है इसके अंदर आपको आरपीएम मिल रहा है, स्पीडोमीटर अवेलेबल है, फ्यूल गेज है, इसके अंदर आपको गियर इंडिकेटर इंस्टॉल मिलेगा। तो फीचर्स वाइज इसका मीटर कंप्लीट है। इसके साथ साथ अगर हम देखें इस motorcycle की असेंबलीज को, तो इस motorcycle की जो असेंबलीज हैं उनमें आपको राइट साइड के ऊपर सेल्फ स्टार्ट का एक छोटा सा बटन मिल जाएगा और लेफ्ट साइड के ऊपर बाइक के अंदर हेडलाइट ऑन ऑफ है, हेडलाइट हाई लो है, इंडिकेटर्स लेफ्ट राइट और हॉर्न इस बाइक के अंदर अवेलेबल आपको मिल जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें इस बाइक की हेडलाइट की, तो इस बाइक की जो हेडलाइट है उसमें आपको 12 वोल्ट का हेलोजन बल्ब इंस्टॉल मिलेगा, जिसकी वजह से नाइट में इसकी जो थ्रो है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, लुक वाइज बहुत ज़बरदस्त है। इसके साथ अगर सी डी सेवेंटी वाले इंडिकेटर ना होते तो बेहतर होता ही है। इसके साथ साथ अगर हम देखें इस बाइक के फ्रंट शॉक्स को, तो इस motorcycle के अंदर जो आपको फ्रंट पे शॉक्स मिल रहे हैं वो टेलीस्कोपिक फॉक्स बाइक के फ्रंट शॉक्स हैं। इस motorcycle का जो फ्रंट टायर है ये two point seventy five by eighteen का फ्रंट टायर है, अठारह इंच के आपको इसके अंदर अलॉय रिम्स मिल जाएंगे और फ्रंट पे इसके अंदर आपको डुअल पिस्टन कैलिपर की डिस्क ब्रेक अवेलेबल मिलेगी, जिसकी वजह से motorcycle की जो स्टॉपिंग पावर है वो काफ़ी ज़बरदस्त है। अगर इस बाइक के टैंक की तरफ आ जाएं तो आप देख सकते हैं इसके टैंक का जो कलर है वो कम्प्लीटली आपको वाइट कलर मिल जाता है, ऑफ वाइट कलर इस बाइक के अंदर आपको मिल जाता है और उसके साथ साथ जो इसके ग्राफिक्स हैं वो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं इसके ऊपर। तो अट्रैक्शन जो है इसकी वाइट कलर की वजह से काफ़ी बढ़ जाती है। इसके अलावा अगर हम इसके टैंक की कैपेसिटी की बात कर लें तो इसकी जो टैंक कैपेसिटी आपको मिल रही है वो 12.3 लीटर्स की मिल रही है और इसमें 2.7 लीटर का रिजर्व लग जाता है। इसके साथ साथ अगर इसकी पेट्रोल एवरेज की बात कर ली जाए तो ये बाइक ईजिली आपको 35 किलोमीटर पर लीटर एवरेज देने की सलाहियत रखता है। आप इसे 45 तक भी निकाल सकते हैं, लेकिन उसमें फिर ज़्यादा स्लो होना पड़ेगा, लेकिन 35 तक आपको ईजिली मिल जाती है इसके अंदर से एवरेज। साथ में आप देख सकते हैं कि इसके साइड कवर जो हैं वो काफ़ी स्मार्ट से आपको साइड कवर मिल जाते हैं और टेल पर इसके अंदर आपको ग्राफिक्स इंस्टॉल मिलते हैं। और इसके साथ साथ इस बाइक की अगर सीट की बात कर लें तो इस motorcycle की जो सीट है वो बहुत कंफर्टेबल और बहुत ही सॉफ्ट सीट बनाई गई है इस motorcycle की।
इसके बाद अगर हम इस बाइक के इंजन की तरफ आ जाएं तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि इसका जो फ्यूल कॉक है वो अच्छा सा एक फ्यूल कॉक बनाया हुआ है, इसको नॉर्मल नहीं रखा, ये एक अच्छी बात है। इसके साथ साथ अगर इसके इंजन की बात करें तो इंजन आपको सेम टू सेम जिस तरह का Honda CG 125 special edition का इंजन है वही सेम इंजन आपको इसके अंदर मिल जाएगा। अब इसकी कुछ स्पेक्स को देख लें तो 124.1 क्यूबिक सेंटीमीटर इसकी डिस्प्लेसमेंट है। बाइक का बोर है 56.5 mm, इस बाइक का स्ट्रोक है 49.5 mm। इस motorcycle की कंप्रेशन रेशो है 9.0 रेशो 1। साथ में इसकी अगर ट्रांसमिशन की बात कर लें तो 5 गियर ट्रांसमिशन आपको इसके अंदर मिल जाएगा। स्टार्टर सिस्टम में सेल्फ स्टार्ट और किक स्टार्ट दोनों इसके अंदर अवेलेबल आपको मिल जाएंगे। इसके साथ साथ अगर इस बाइक की पिकअप एंड स्पीड की बात कर लें तो इस motorcycle की आपको अच्छी पिकअप मिल जाती है क्योंकि इसका इंजन OHV है। इसके साथ साथ अगर इसकी टॉप स्पीड की बात करें तो 105 से 110 तक इसकी टॉप स्पीड है, इससे ऊपर इसकी टॉप स्पीड नहीं है। इसके बाद अगर इस बाइक की बैक साइड पे आ जाए तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर आपको फुल चेन कवर इंस्टॉल मिलेगा और साथ में इसके अंदर आपको बैक पे रिट्रैक्टेबल फुट पैक्स मिल जाएंगे जो कि क्वालिटी में काफ़ी अच्छे हैं। और इसके साथ साथ इसके जो बैक पे शॉक्स हैं वो swing arm 5 step adjustable shocks आपको मिल जाएंगे इसके अंदर। इसके अलावा इसके अंदर जो आपको बैक पे टायर मिल रहा है ये 90 बाई 90 का बैक पे टायर है, 18 इंच के सॉरी 17 इंच के इसके अंदर आपको अलॉरेंस मिल जाएंगे और बैक पे इसके अंदर आपको ड्रम ब्रेक मिलेगी। साथ में बैकलाइट जो इसकी है उसमें आपको सिंपल बल्ब मिल जाएगा और बैक से आप इसके लुक देख सकते हैं कि अच्छी लुक है इसकी बैक से। इसके साथ साथ अगर इसके साइलेंसर को देखें तो ब्लैक पाउडर कोटेड आपको साइलेंसर मिल जाएगा इस motorcycle का, जिसके ऊपर एक क्रोम प्लेट आपको इंस्टॉल मिलेगी। सो गाइस, इस motorcycle की जो अवेलेबिलिटी है वो आपको बहुत ज़्यादा शोरूम्स पे देखने को नहीं मिलेगी। अभी कुछ कुछ शोरूम्स ने इसकी जो है अवेलेबिलिटी की है, बाकी आप अगर ऑर्डर पे मंगवाना चाहें इस motorcycle को तो आप मंगवा सकते हैं। और डिस्प्ले पे अगर आप देखना चाहते हैं तो कुछ शोरूम्स पर ये अवेलेबल होगा, तो आप लाजमी जाके इसको विजिट आप देख लें इसको विजिट करके। इसके बाद अगर हम इस motorcycle के कंफर्ट लेवल को डिस्कस कर लें तो कंफर्ट लेवल वाइज मैं कहूँगा कि motorcycle अच्छा है, लेकिन YBR के GD 110S के मुकाबले का नहीं है। इसमें अगर आप इसको कंपेयर करना चाहते हैं कंफर्ट लेवल के साथ तो कंफर्ट लेवल आप होंडा प्राइडर का इसके साथ कंपेयर कर सकते हैं। इस motorcycle के अंदर जो आपको कंफर्ट लेवल मिल रहा है वो अच्छा है। मैं इसको अगर नंबर दूं तो 8 आउट ऑफ 10 नंबर दूंगा इसको, क्योंकि इस बाइक के अंदर आपको जो शॉक्स हैं वो काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं, उसके साथ साथ जो इसकी सीट है वो काफ़ी अच्छी है। और सीट और शॉक्स ये दो काफ़ी मेजर चीज़ें हैं जो कि कंफर्ट लेवल को बेहतर करने में काफ़ी मदद करती हैं। अगर इसके इंजन की बात करें तो इंजन क्योंकि ओवरहेड वाल्व इंजन है, जिसकी वजह से motorcycle बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं रहता। थोड़ा सा आप स्पीड अगर पकड़ लेते हैं, जैसे कि 60-70 की स्पीड आप टच आपने टच कर ली तो ये motorcycle पर वाइब्रेशंस प्रोड्यूस करने लग जाता है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है थोड़ी सी। इसके अलावा अगर इस motorcycle की पेंट क्वालिटी और इस motorcycle की बिल्ड क्वालिटी को देख लें तो motorcycle की जो पेंट क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है और साथ में जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी बनाई गई है। और इसके साथ साथ अगर इस motorcycle के टायर्स को देखें और ब्रेक्स को देखें तो टायर्स की ग्रिप काफ़ी अच्छी है। टायर फ्रंट पे, बैक पे, दोनों पे आपको अच्छा टायर मिल जाता है। इसके साथ साथ इसके अंदर जो आपको ब्रेकिंग मिल रही है वो काफ़ी अच्छी है। डुअल पिस्टन कैलिपर की डिस्क ब्रेक है, सेम डिस्क ब्रेक आपको मिल जाएगी Honda CB 150F के अंदर और CB 125 के अंदर भी आपको वही डिस्क ब्रेक मिल रही है। इसके साथ साथ ब्रेकिंग पावर जो है वो बहुत अच्छी है। अगर इसकी रोड ग्रिप की बात करें तो इसके टायर्स अच्छे होने की वजह से motorcycle की रोड ग्रिप काफ़ी अच्छी है और मैं कहूँगा कि अगर आप C B one two five, sorry, C B one fifty F से इसकी रोड ग्रिप को कंपेयर करते हैं तो कहीं ना कहीं पर आपको CB 125F की रोड ग्रिप थोड़ी सी बेहतर मिल सकती है। इसके साथ साथ अगर गियर बॉक्स की बात करें तो इस motorcycle का जो गियर बॉक्स है वो बहुत स्मूथ नहीं है, ओके है। सीटिंग पोस्चर की बात करें तो सीटिंग पोस्चर motorcycle का काफ़ी अच्छा है। इसके साथ साथ पार्ट्स अवेलेबिलिटी और पार्ट्स कॉस्ट की अगर बात की जाए तो इसके जो पार्ट्स हैं वो आपको ईजिली अवेलेबल मिल जाएंगे, पार्ट्स का कोई इशू नहीं है। साथ में अगर पार्ट्स की कॉस्ट की बात कर ली जाए तो motorcycle के पार्ट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा महंगे नहीं हैं। YBR के जितने जितने के आपको YBR के मिलते हैं तकरीबन उतनी ही प्राइस में आपको CB 125F के पार्ट्स मिल जाएंगे। अगर इस motorcycle के मैकेनिक्स की बात की जाए तो इस motorcycle के मैकेनिक्स आपको ईजिली अवेलेबल मिल जाएंगे, कोई मसला नहीं है। मैकेनिक्स मोस्टली लोग क्या करते हैं कि होंडा के अपने शोरूम पर चले जाते हैं, वहाँ से मेंटेनेंस करवाते हैं, तो वो सबसे बेस्ट चीज़ है। लेकिन अगर आपके कोई जानने वाला है, कोई अच्छा आपको मिल जाता है कोई मैकेनिक, तो उसको भी आप दिखवा सकते हैं। इसकी कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये एक सिंपल सा motorcycle है। इसके साथ साथ अगर इस motorcycle की रोड डिटेक्शन की बात करें तो इसका वाइट कलर होने की वजह से इसकी रोड डिटेक्शन थोड़ी सी बेहतर है। अब इस motorcycle का वाइट कलर आपको मिल रहा है। इसके अलावा आप YBR का देख लें, सुजुकी में किसी बाइक का देख लें, किसी भी motorcycle का आपको वाइट कलर नहीं मिलेगा। सिर्फ CB 125F के अंदर आपको वाइट कलर मिलेगा, जिसकी वजह से ये थोड़ा सा यूनिक कलर बन जाता है। इसके साथ साथ अगर बात करें प्राइस की तो Honda CB 125F की जो प्राइस है वो पिछले तीन से चार महीनों से मेंटेन है और इसकी जो प्राइस आपको मिल रही है वो है तीन लाख नब्बे हज़ार नौ सौ रुपये, three lakh ninety thousand nine hundred rupees इस motorcycle की आपको प्राइस मिल जाएगी। अब अगर लास्ट में बात करें कि इस motorcycle को परचेस करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तीन लाख नब्बे हज़ार नौ सौ रुपये में आपको ये motorcycle मिल रहा है। और अगर आप एक न्यू motorcycle ख़रीदना चाहते हैं तो फिर तो आप इस motorcycle को ख़रीद सकते हैं, क्योंकि अगर मैं आपको YBR सजेस्ट करूं तो YBR की जितनी भी रेंजेस हैं वो चार लाख से ऊपर की हैं, तो ये motorcycle आप परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आप यूज़ में भी देख सकते हैं इस रेंज के अंदर, तो यूज़ में मैं कहूँगा कि आप YBR की तरफ चले जाएं या आप इसी रेंज के अंदर CB 150F को भी देख सकते हैं। इसी तरह आपको सुजुकी के motorcycle भी इस रेंज के अंदर मिल जाएंगे। तो यूज़ में अगर आप प्रेफर कर सकते हैं अपने लिए, अगर आप ख़रीद सकते हैं तो यूज़ में आप इस रेंज के अंदर देख देख लें motorcycle. अगर आपने न्यू ही लेना है तो CB 125F आपके लिए इस रेंज के अंदर बेहतर है। सो गाइस, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को Bike Mania को सब्सक्राइब करें। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।